कि नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका डाइरेट क्लासेज में और आजम करने वाले आयो समधित प्रसनों का पार्ट सेकिंड अगर आपने फर्स्ट पार्ट नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी या फिर उपर आई मार्क का जो बटन जी आज हम कर फिर्ष्ट क्लास में हमने देखा तानी ऐसे हम बेसिक से क्यूसन को समझेंगे और आज सेकेंड क्लास हम बड़े बड़े क्यूसन कैसे एकदम सोट में है तो देखें पहला कि अपकी स्केन पर बहुत ही सांदार क्यों से बिना किसी टाइम के स्टार्ट करते ह है कि वोल्रा DBA तट curioson lead it. एक दम पती का एक पूतर देता एक पूत palavra इसके वहाँ कि इनि कि क्यो नमें अप फ्रेके व्याने कि क्योश्च्न पूरा पड़ ली तका कि आप गोले यह बस इतना क्योन बोला है तो Maineisitah इसके बाद में दिया हिए द है牙rowya इसके बाद में दिया है म Excellent जो माता है माता को मान लेते की माता y है तो जो पुत्र १े वो एक दिए यह माता की तो हम मान लेते है commission y बटा 3 है घुलिए इस लाइन में क्या पोड़ा है यदि पतनी की आयू पती की आयू से 6 वह से कम है अगर आपको मैं यह बोलू कि यह पत्ति की आयू 4X में इसको बराबर करना चाहूँ Y के तो 4X के बराबर तो Y नहीं है न क्योंकि 4X के 6 जादा है या तो इसमें से 6 गठा दो या इसमें 6 जोड़ दो आपना अंस्वर 7 आने वाला है यान कि Y में अगर 6 जोड़ेंगे तो पत्नी पत्ती के बराबर होगी होगी चलिए नेक्स लाइन में इसके बाद में तता बहन अपने भाई से 3 वर्स बड़ी है यान कि बहन ये भाई है भाई या आप लिख रहा हूं में X तो उसकी बहन कितनी है बराबर 4 Y बटे 3 ये बराबर तो नहीं हुए न क्यों क्योंकि जो सिष्टर न वो 3 साल क्या है बड़ी है तो या तो X में आप 3 जोड़ दो ये इसमें से 3 गठा लो आपका उत्तर सेम आने वाला है तो चलिए मैं इस X में क्या कर देता हूं कि X में अगर आप 3 जोड़ोगे तो ये सिष्टर के बराबर भाई हो जाएगा आप माइनस भी कर सकते है उदर से एक की बात आंसर सेम आने वाला है कोई फरक नहीं पड़ेगा चलिए अब यहां से आप लोग एक चीज समझेगा नेक्स लाइन में क्या कुछ है तीन वर्स पड़िये तो माता की आयूँ बता नहीं है तो एजी सा फोर्मूला है दोस्तों कि माता की आयूँ बता नहीं है आपको पता है आपके पास इस समिक्रमें में है कि me 4 x 6y x 6 और यहां पर है x3 बराबर y बटे 3 आपको किसी एकaa चीज का मान यहां से निकालना है आप किसी ढी एक चीज का मान निकालकर वा किसी आ एक सम्रें ने में रख तो आपका उत्तर आ जाएगा जैसें आपया आपhos का मान लखलाते हो x का मान मानते हो तो आप क्या लिखोगे यहाँ पर कि y प्लस equation में टाइम लगेगा समझाने के लिए बटा 4 या तो आप यह कर लो अगर आप x का मान आगे इस x के मान को आप यहाँ रख सकते हो इससे तोड़ा से मेरे को लग रहा है चार अक्स था ना आपका यह उपर वाला तो आप x के मान रख दो तो आप इसको यहीं सोल कर लो पर ले बटा एक लगा कर lcm लेओगे तो कितना आएगा? 3 3 का 3 y का y आएगा और देखो lcm लेने का सोट में तड़ ही है तो 3 तिया 9 गट जाएगा इसमसे यह x का महान आएगे तो आप लोग लिखोंगे 4 इंटू y माइनस 9 बटे 3 बराबर है y प्लस 6 आगया उत्तर समझे यहाँ से आपके पास सोटी सी चीज यह आएगी कि यहाँ से आप गुणा करोगे तो आपके पास आएगा 4 y माइनस 9 चो के 36 बराबर इदर y इदर इस तीन का गुणा इदर सीधा है करते तो इदर हो गया 3 y प्लस 6 तीए 18 आगया समझे y इदर आएगे तो 4 में से 3 के तो क्योवल y बचा बराबर आप लोग क्या लिखोंगे इसे 36 और 18 यह लोग माता किया यह आगी इतने बड़े-बड़े । इस उनते हैं हम इनको सोलू नहीं कर बाते क्योंकि हम मेरी की अनिफ्यूज सकती हैं ये ये आग़े शलचे वर्कषर तो क्यूशन को क्या से सकती हो दूसरी बढार में वा पुतर और शलचे के पर आप यह आपने देखा और आपके पास एक अक्स के वैलियू आगे उसको इस सम्मीकरण से किसी एक के वैलियू रिकार आप उसमें भी रख सकते हो आपका उत्तर आजाएगा क्यों के उसन बढ़ा था यह है चोटी सी कवलेशन थी लेकिन आपको इस प्रकार से कि ऊसन करना है यह साथ में उप्षोन पर नजर रखना है कई वार कया होता की ऑप्षोन लगबग लगबग गलत से मिलते है और को बड़ा उप्षोन आपको दिखाई तो थोड़ा बहुत करने से अंधार हो जाता है यहां पराने कि लगबग 50 प्रले सारा तो आप उप्सन देख भी कर सकते हो नेक्स्ट क्यूशन आपका है यह बहुती सांधार क्यूशन आपके पास कि एक वेक्ती देता उसके पुत्तर की आयू का यूग तो यह बढ़ी है आप लोग के सामने क्य को सॉल कर सकते है तो अब भी आपको बोल रहा हूं कि आप वो वाली कलास देख लें अभी क्यूशन बोल रहा है कि एक वेक्ती था था उसके पुत्तर की पैतालीस वर्स कोई बात नहीं बोलना चाहरा है कि x plus y बराबर 45 है x plus y बराबर 45 है इसके बाद में देखिए क्यूशन क्या बोल रहा है आपका 500 पूर्व है पहले जाना है तो x इसके मानी तो इसमें से 5 गटा दो और y मानी तो y में से 5 गटा दो कुन परदने के साथ साथ ही उत्तर करते जा आप से जल्दी कुस् Hunsmal ँगा वोब बोल रहा है पूर्व है उनकी आयू का वो बोलना आपको यह चारा है कि इनकी आयू का आपको गुणंपल करना है इनकी आयू का आपको गुणंपल करना है एक मिंट में केमरा से कप देख लेता हूं कहां तक आ रहा है चलो आ जाएगा में काम करता हूं थोड़ा इनको पिछे लिख देता हूं थोड़ा सा यहां से लिखते तो य एक्स और य है पांच वर्ज पहले की बात करता तो दोनों में से पांच पांच गठा दो और बोल रहा कि इन दोनों का आपको गुणा करना है कर दिया कोई बात नहीं तो कोश्टर लगा लो इनकी दोनों के अब देखें दोस्तों आपसे वो क्या बोलना चाहरा है आपसे बोल रहा है कि उस समय उसी समय इस समय की बात कर रहा हूँ वेक्ति के आयू का चार गुना था मतलब इन दोनों का गुनन पल है ना वो किसके बराबर बताया जा रहा है कि इस वेक्ति है ना यह जो वेक्ति था y-5 था इसके आयू को अगर आप 4 से गुना कर दो तो यह इसके बराबर होगा अब कई बच्चे सोचते कि इसका गुना करेंगे रक्स इसको आयर एक रहे गार इगा रहे कुछ नहीं दोस्तो बुना में है ना गुना में है तो कट गया वही एक्स माइनिस पांच पांच उधर गया तो एक्स बराबर कितना आ गया नो कितना बड़ा क्यूशन था एक आपको आपके क्यूशन में यह पूचे कि करम से दोनों की आयो बताओ तो एक की नोवड़ से एक की चतिस वर्स आपका आंस्वर बस इस एक लाइन में आंस्वर था और कुछ भी नहीं करना था आपको यह वाली लाइन भी आपको नहीं लिखने थी इंपोर्टेंट चीज यह है कि हम बेसिक चीज़े नहीं सीखते इसके बाद में हमें यह बड़े लेवल की चीज़े वो समझ में नहीं आती है चलिए दोस्तों इससे भी बेस्ट मेटर से और क्यूशन करेंगे हम जैसे अगला क्यूशन आपके पास है यह भी बहुत बड़ी है क्यूशन अनुपात का क्यूशन है अनुपात से भी यहां पर क्यूशन बना दिया अगले नहीं तो कोई बात नहीं आप लोग अनुपात का क्यूशन भी कर सकते हो क्यूसन आपके सामनी ये बोल रहा है की सरी सोरी वर्तमान में वीणा की आयू 15 बर्ष कुछ यह नहीं वीणा की आयू बोल रहा है की वीणा है वो 15 बर्ष की है Ek किके इसके यह आप छी बोला जरह । वीरा तलह आजिए लिवर्तमान आयू अब बो जितने पर्षन हम उनको लिख लओ बीदर कि ब्रसमाइ prob दीदर ॥ वो बोले रहा है वीना तथा क्योंस अंको ध्यान से पड़ता वीना तथा राहूल की आयु का रेशयो है अप क्योंस ने उल्टबह बोला कि अन्यपाथ को शिद्धा ही रख देती यहां पर वह गलत हो जाएगा क्योस ने म因स्ले बोल damals को राहूल की वर्तमान आयु गिनेज की आयू बताओ कोई बात निए जब अनुपात में क्यों तो इस तीन को इधर किसका दो और इस साथ को इधर किसका दो और आप ये कितना हुआ पैंतिस हुआ ये कितना हुआ पंदरा हो आपका अप देखो यहां तो वीना को आई उपंदरा आ रही है और क्योशन में अनुपात में पंदरा आ रही है क्योशन में पंदरा की बराबर पंदरा है तो एक के बराबर कितना हो गया एक तो 35 के बराबर कितना हो गया 35 यह आपको पूशन में मिलेगा और आप बड़े बड़े कुशन को आराम से सोट आप कर सकते हो देखिए किस प्रकार से हमने इसको एकदम छोटा बने है और कैसे कुशन सोल हो गया तो आयू वाले कुशन कोई भी डिफिकल्ट नहीं होते देखिए बड़िया मेतर से कुशन करने वाले हम चलो नेक्स्ट कुशन पर अगला कुशन आपके सामने है कि सरीता की वर्तमान आयू उसके पुत्तर की आयू से पांच गुनी है बहुत बड़ी है कि उसने ये भी सरीता की आयू उसके पुत्तर की आयू से तो एक तो है सरीता और एक उसका पुत्तर पुत्तर की एक्स मानो तो सरीता की है पांच अक् X में प्रबॉला है कि पहले ईसकी आयू को पूतर के ईयू के 25 गुना थी यह यह पाँन फेशन है 5 पहले में आगर हम जाए तो X फी की मुद्व है और 5 X माइन से 5 यह वाले चीज के लिए आपको बोला अब देखो question में क्या कह रहाँ आगला आप से बोरा कि उस समय किु आयू का पचीस गुना पचीस गुना है यानि कि वो ऐसे बोल रहा है जो यह पांच अक साथ न इस पुतर को आप पकैस 15 कुना करोना तो इसके बराबर होगा इस अपंदी कि आयू अना शरीता कि आयू इस पूतर की आयू की 25 गुना है इस टाइम पे ठीक है तो हमने 25 गुना कर दे दोनों को बराबर अब दिया कर लो सोल इधर आपके पास है 5x-5 बराबर इधर आ गया 25x-25 कितना होता है 125 125 जब इधर आएंगे तो 120 बन जाएंगे क्योंकि 5 गड़ जाएगा तो माइनिस हो जाएगा तो इधर बचेंगे 20x और आपको पूचा है कि शरीता की वर्तमान आयू भई अक्स का मान 6 तो 6 पंजे एक्स का मान 6 रखोगे इंटू 6 तो आयू कितनी आगई शरीता की 30 आगई वह प्रोग्लम सबसे बड़ी यह है कि बच्चों को यह meiran समझ में नहीं है कि कौंसा की सकर बराबर रखना तो बराबर रखने वह ऐंसेग admitted करा अपन का कि लिखने का तरीका में बघहर हो हुआ है है में छिवाव debate meer गज़िखने से इन लिकने से हली है और दस को आद शिह से लिखते से तक कर आप ses शाए है बहुत हैं बुठ एक पूर्वह तो इसमें भी पांच नहीं आप बोलना कि इसको आप 25 गोना करो ना तो इसके बराबर आजाएगा इसी समय तो आपने बराबर आक्ष कमान निकालना तो जोड़ बाकिए तो मुझे दूसरे दिसी घ्लास से इक रुड़े है तो अक्ष कमान 6 है तो 6530 इसके कि आप लोगों के लिए देखिए इसको में आपको बढ़िया तरीकर चे कराने वालों जश्ट लास्ट वीडियो में इस क्यूसंट इस परकार के क्यूसंट करने का तरीका आपको बुटाया था तो क्यूसंट आपको यह बोलना चाहरा है कि समीर थता तनुज की आयू का इक तो समीर है, समीर तता एक से कें तनुज है उनकी आयु का रेशियो है, वो आघ रेशियो पंदर है, आट रेशियो पंदर है आपने भी बना ली, इसके बाद बोल रहा है कि 9 वर्स बाद इनकी आयू का अनुपात करम से 11-18 हो जाएगा इसके 11 हो जाएगी इसके 11 हो जाएगी After 9 years plus 9 वर्स यानि कि 9 वर्स बाद plus का मतलब होता है बाद और minus का मतलब होता है पूर वो होता है आप मेरे को एक बाद बताओ छोटे सी मेरी आयो भी 15 साल 5 साल बाद में 20 होगी होगी एक नहीं होगी तो मेरी आयो में जो अनुपात हो बराबर हैगा मैं 15 का थार आप 10 के थे अगर मैं 20 साल का हूँ था आप 15 साल के होगी difference 5 का ही चलेगा बराबर चलेगा देखिए यहां से difference चेक कीजिए कि तो आपको पता चला कि 3 आ रहे है और यहां से difference चेक करोगी बस difference लेना पलस माइनस नहीं लेना आपको यहां से difference करोगी यह तो 8, 9, 10, 11 यहां भी 3 आ रहे है यह भी तीन आर यहां भी तीन आर देखना आपको पता हिसें कि है आपका क्यूसन का अंशर आ चुका और जाने या reservoir है और यहां भी डिफ्रेंस्तितिनकर द्रसारा है। क्या दोनों के आयू समी रूप से बढ़ गया समान रूपसे बढ़ रूप से बढ़ तो पीजिस नौब्स बढ़ने केलिए नौब्स बाद में थो एक अनुपाथ का मतलग कितना हो जाएगा तीन सालेगा किसके आयू इसे आँज़ पूछिये आप फ्षे लगों साथ अंतर आ रहा लेकिन एक का मान तो तीन है तो साथ का मतलब कितना हो गया साथ 21 वर्स ऐसे नहीं करना चाहो तो आप करो आठी चोईस और पंदराथी पेतारिस चोईस माइनस पेतारिस इस इकवल टो 21 आपका उत्तर कर पाऊगे ऐसे क्यूशन ठीक है चलिए दोस्तों इससे अगला क्यूशन देखते हैं पूर्वा और बादवाला भी करवा देता हूं इसमें यह बादवाला आपने कर लिया पूर्वा अब आपको लगा हुए कौन सा कंसेप्ट आ गया तो यह कंसेप्ट मैंने पहली क्लास म करव दोस्तों फिर क्या बोल रहा है कि उसनल में ज्यूं में साथ ऑसफ पुर्वें ए थथा वी की ऐूं का अटिवाट आतने चार पांस था शार और का इपांस तक लिए कि आपके क्या बोलना चाहिए रहे हैं सौध्व बाद महलें सात Pres divert झाता है और वो राइशन होकर होजाता है कि पाँच्छ हो जाता है onhorse 24 फार इंटे है यहीं पर अपके पुछा अपको आप से पूछें तो बहुत एज़ी है कुछ भी नहीं है यहां से बताओ मेरे पूष्द साथ वर्स पहले और साथ बाद में यहां साथ और यहां साथ बताओ तो टोटल डिभ्रेंश कितना हो गया? आप बोलोगे 14 का इस हो गया? पुर्व और पुर्व दे गठा दो बाद और बाद दे गठा दो लेकिन पुर्व और बाद या ? दे जोड़ दो और जोड़ने के बाद में आपको मिला 14 तो एक आपको चोदा री प्रजेंट कर रहा है एक का मतलब कितना आ रहा है यापे चोदा समान रूप चे अनुपात क्या और बढ़ रहे है अगर समान रूप चे मालो यहां पर नहीं बढ़ते या गड़ते तो आप लोग इन दोनों का अंतर लेकर इससे गुणा कर दो और इन दोनों का अंतर लेकर इससे गुणा कर दो बस इजीवे में हो जाएगा आपका क्यूशन क्यूशन में आपको पूचा है वी की वर्तमान आयू वी की वर्तमान आयू क्या थी पांस थी क्या विसाल और सेक्र वाला, हो गया है, यह हो गया, चोदा पंजी, कितना होता है, पचास तर चारू पंजी, भी सक्तर वर्स हो गया, ठीक है न, इजी है, देख लो, इस तरीके से, आप कोई भी क्यूशन कर सकते हो, कितना भी बड़ा क्यूशन हो, अब बिसाल और शेकर की बात लेते हम विशाल और सेखर देखें आप से बोला जा रहा है कि विशाल 14 और 17 14 और 17 कि उसने आपके सामने हैं मैं पूरा नहीं पड़ रहा हूं फिर आप से बोले कि छैवर्स बाद में छैवर्स बाद दिया तो प्लस चैड़ दो चैवर्स बाद में इनकी आयोई 7, 20 हो जाती है वोने रहीं मैं रहीं की एक मान के इउसन कहरे में though together आप बहुत ही अराम से एकड़म हीजीवे मेँ हाल कर सकते हो एक क्यूसन बढ़िया सा और आपको करवा देता हूँ क्यूसन ऐगरा कोई क्यूसन नहीं आए कु innovate रset कर सकते हैं Ó अपना व्हाट सपना Opportunity wead经lett пыт में सो upon a video 9882 629572 यहां पर आप मुझे अपना नाम लिखकर और क्यूशन सेंड कर देना और गाउं का नाम तो लिख देना कम सका मलब किस स्टेट वगेरा से कि यूटूबर कहीं पर भी हो सकता है कहां से यह है तो ठीक है ना दोस्तों और क्यूशन नहीं तो आप इस नमर पर मेरे को आपको एकदम बिलकुल सॉल्यूशन मिल जाएक कैसा भी क्यूशन हो कभी भी हो आपको हत्वाद सॉल्यूशन मिलेगा यह भी नहीं कि आज बेजा है एक महीने बाद में रिप्लाइब है एसा कभी नहीं होता हमारे कमेंट्स का रिप्लाइबी लग बग 5-10 मिनट के अंद हंवां के तीन गुणय से तीन वर्स अधीक है मालो पुट्र मैंने बलता विस लिखने का तरीका बढ़िया हो नचाया आपना यह पीत है वह वह गरा की पुट्शर किा एक से तो पिता कि आयू 3x से 3 वहा रहा है क्योंकि 3 गुणय से तीन दीक है होनेreibt नेच्ट में हो आकय तीन वर्ष बाद तो 3x+, तीन वर्ष बाद पाद में जा रहे हो तो 3 और जूर जाएगा तो कितना हो जाएगा दो बार 3 नहीं लिकरा में और इतना हो जाएगा x तीन वर्ष आगे जा रहे हैं दोनों में 3 ठिन जोग दो नेक्स्ट आपको क्या बोल रहा है वो उसे वेक्ति की आयू अपने पुत्तर की आयू के दुगोने से दस वर्स अधिक हो जाती है उस वेक्ति की जो भी आयू है ना इस समय वो अपने पुत्तर के दो गुने से दस अधिक हो जाती है वो यह बोरा कि यह तीन एक्सप्रस है ना वो पुत्तर के दो गुने से पुत्तर के दो गुने से दस ज्यादा हो जाती है इस टाइम बैस इतना सा क्यूशन था हो या अंश्वर यही चीज समझ में नहीं आती वो बोल रहा है कि तीन वर्स बाद में आपने लिख दिया है तीन वर्स बाद में पुत्तर के आयों को दो गुना करो और उसमें दस जोड़ दो पिर पिताजी के वो बराबर हो जाएगा दोनों यह चीज आप यह भी कर सकते हो इसमें दो का भाग देकर दस घटा भी सकते हो इसमें दो का भाग देकर दस क्यूंकि दो इदर आएगा बाग लग रहा है दस इदर आएगा माइनस हो जाएगा कोई बड़ी बात नहीं है इसको पुत्तर के बराबर लेता सकते हो एक यह बात है तो आप इसको зв Ace पॉस्य ऐगा दो एक्स भलाइका और उध्य क्यों के queen स्वारताइब तो 6-6 कर जाएंगे बच्चा 10 एक्स बराबर आया 10 और आपको पूचा क्या है तो पुत्तर की वर्तमान आयू एक्स मानी थी और वर्तमान आयू कितनी दस है पिता जी की पूच ले तो 30 प्लस 3 बराबर है 33 आगया अंसर आयोब दोस्तों ऐसे क्योशन साप आराम से कर सकते हो तो मेरी तरब से तो देखो कंपलीट हो गया आथ मैंने इतने सारे क्योशन करवा दिए एक दो तीन चर पाथ से साथ आट नो नो दस क्योशन करवा दिए काफी इतने क्योशन अगर अभी भी आपको प्रोब्लम है तो दोनों वीडियो को दुबरा देखिए कोई क्योशन अगर आपको अब क्लास से लगने लगे या आज की क्लास समझ में आई तो आप वीडियो को जरूर लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ सेर कीजिए मैं नहीं बोलता आपको की सब्सक्राइब करो या नहीं करो मुझे कोई मतलब नहीं है आपको समझ में आना दोस्तों मिलते हैं नेक्ष्ट क्लास में तन्यों करते हैं